अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, कैसे हैं आप सब? I hope कि सब अच्छे से होंगे। मैं हूँ रूबी और मेरे चैनल Rubi's cooking में आप सबका स्वागत है। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग का दिल से शुक्रिया करना चाहती हूँ कि मेरा वन के पूरा हो चुका है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका। वन के की पार्टी की वीडियो बहुत जल्द ही मेरे चैनल में आ जाएगी। आप सब ऐसे ही प्यार बनाए रखें। चलिए आज हम कीमा बनाएंगे। अभी हरे मटर का सीज़न चल रहा है तो कीमा और हरा मटर साथ में बहुत ही यम्मी लगता है। चलिए फटाफट रेसिपी स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई गरम कर लिया था पहले, उसमें दो चम्मच मैंने खाने का तेल ऐड कर दिया है। मैंने सरसों का तेल ऐड किया है, इसे अच्छे से धुएंदार गरम कर लेंगे। जैसे ही हमारा तेल गरम हो जाएगा, इसमें मैंने दो बड़े साइज़ के प्याज को रफली चॉप कर दिया है और तेल में ऐड कर लेंगे। जैसे ही हमारा प्याज नरम हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, वैसे ही हम कीमा वॉश करके रखा था, कीमा ऐड कर देंगे। और हमें गैस का फ्लेम फास्ट ही रखना है। मटन हमारा पानी रिलीज़ करेगा, इसलिए गैस का फ्लेम फास्ट ही रखें। हम गैस फास्ट करके ही अच्छे से मटन को बहुत ही अच्छे से भूनेंगे और भूनने के दौरान ही हम सब मसाले ऐड करते जाएंगे। बनाने का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है। अगर आप खड़ा गरम मसाला पसंद करते हैं तो आप जिस वक्त तेल गरम कर रखते हैं उसी टाइम ही थोड़ा गरम खड़ा गरम मसाला ऐड कर सकते हैं। मैं नहीं डाल रही हूँ क्योंकि हमारे बच्चे बहुत परेशान करते हैं। मैं साथ में ही हरा मटर ऐड कर दूँगी, साथ में ही भुनेंगे इसे हम। अच्छे से दस मिनट तक इसे भूनना है हमें तेज़ आंच में। थोड़ी देर में ही मटन पानी रिलीज़ कर देगा अपना। और साथ में ही हम वन टीस्पून भर के फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया है। कोशिश करें कि नॉनवेज बनाने के समय में फ्रेश अदरक लहसुन का पेस्ट ही ऐड करें, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अभी मैं इसमें सब सूखे मसाले ऐड करूंगी। देख सकते हैं आप सब पानी कितना रिलीज़ हो चुका है। वन से डेढ़ टीस्पून मैंने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। आधा टीस्पून हल्दी ऐड किया है। और यहाँ पे मैंने वन टीस्पून भर के गरम मसाला ले लिया। ये हमारे होममेड मसाला है जो इसकी रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप चाहे तो जाके देख सकते हैं। और साथ में ही मैंने यहाँ पे तीखी लाल मिर्च यूज़ किया है। कश्मीरी लाल मिर्च मैं बाद में ऐड करूँगी। अभी मैं यहाँ पे वन टीस्पून भर के कश्मीरी लाल मिर्च डालूंगी, जिससे हमारा कीमा का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। अगर आप ग्रीन कीमा खाना चाहते हैं तो आप इसको ऐड ना करें। आप ग्रीन चिली को कट करके डाल सकते हैं या फिर पीस के डाल सकते हैं। ऐसे ही भुनने के दौरान हम थोड़े सी क्यूमिन पाउडर भी ऐड कर दिया है मैंने।
अभी एक्स्ट्रा पानी हम इसमें ऐड नहीं करेंगे, इसी पानी में हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो करने के बाद इसे ढक के हम कम से कम 25 मिनट तक पकाएंगे। अब बीच बीच में आप खोल के इसे चेक कर सकते हैं। ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत इसे नहीं है क्योंकि मैंने बहुत ही बारीक कीमा लिया है। एक बड़े साइज़ के टमाटर को मैंने यहाँ पे बारीक बारीक चॉप करके डाल दिया है। अगर आप इसे टमाटर अगर नहीं खाना पसंद करते हैं तो आप मसाले के साथ पहले ही डाल सकते हैं। यहाँ पे मैंने टमाटर ऐड करने के बाद पाँच से दस मिनट और स्लो करके पकाया था। टमाटर भी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। चलिए आइए इसे फटाफट सर्व कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले लिया है सर्व करने के लिए। यहाँ पे गर्मा गर्म हमारा कीमा बनके तैयार हो चुका है। आप इसे राइस के साथ, पाव के साथ एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप सबको मेरी रेसिपी, मेरी वीडियो पसंद आती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही अपना सपोर्ट बनाए रखें। आपसे ऐसे ही मज़ेदार वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी। अल्लाह हाफिज़।